तो हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए अति महत्वपूर्ण यूपी करंट अफेयर। देखिए, जैसा कि आपको पता है, यूपी पुलिस कांस्टेबल का री एग्जाम की डेट आ चुकी है और पिछली बार हमने आपकी तैयारी कराई थी, 85% से ज़्यादा जो प्रश्न हैं वो हमारी वीडियो से आए थे। इसलिए इस बार भी हम आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट आपकी यूपी जी के, यूपी करंट अफेयर एवं मैथ एवं रीजनिंग की भी आपकी तैयारी इस बार हम करवाने वाले हैं। जैसा कि आपको पता है, आपके एग्जाम में सैंतीस प्रश्न जो हैं वो जी के जी एस के आते हैं, जिनमें पंद्रह से सोलह प्रश्न आपके करंट अफेयर के आते हैं, जिसमें आपकी यूपी करंट अफेयर होती है और इंडिया की करंट अफेयर होती है। यानी करंट अफेयर आपके लिए अति महत्वपूर्ण है। आधा पोर्शन करंट अफेयर कवर करती है, बाकी के आधे पोर्शन में आपका हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, बाकी सारी चीज़ें कवर करती हैं। तो हर एक चीज़ की तैयारी आपकी हम करवाने वाले हैं, इसलिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। पहले जिन लोगों ने तैयारी की होगी हमारे चैनल से उनको पता होगा कितना फ़ायदा उनको मिला था। साथ ही साथ में आपका जो प्रीवियस पेपर हुआ है उस प्रीवियस पेपर को भी सॉल्व कराएंगे और एक एक क्वेश्चन के बारे में डिटेल में आपको जानकारी देंगे। चारों जो आपके ऑप्शन होते हैं, चारों ऑप्शन के बारे में डिटेल में जानकारी देते हुए चलेंगे, क्योंकि जहां तक ट्रेंड देखा गया है कि साठ से सत्तर प्रश्न, परसेंट जो प्रश्न होते हैं वो प्रीवियस ईयर के प्रश्नों से मिलते जुलते आते हैं, या तो सेम टू सेम आते हैं या फिर उनसे मिलते जुलते आते हैं। तो प्रीवियस ईयर के प्रश्न पत्र को करना हमारे लिए अति महत्वपूर्ण साबित होगा, तो उसको भी हम साथ में करवाते चलेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। आइए देखते हैं यूपी करंट अफेयर आज का पहला प्रश्न क्या है। पहला प्रश्न है, देश का पहला दूरसंचार उत्कृष्टता केंद्र किस राज्य में बनाया जाएगा? सही आंसर आपका उत्तर प्रदेश हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में देश का पहला, अब ये देश का पहला है इसलिए आपके लिए अति महत्वपूर्ण स्टार मार्क इस पर कर लीजिएगा। देखिए, तो आपका उत्तर प्रदेश में बनेगा। योगी आदित्यनाथ जी ने सहारनपुर में देश के पहले टेलीकॉम सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के निर्माण को हरी झंडी दी है। तो उत्तर प्रदेश में भी कहाँ पर बनेगा? तो ये आपका सहारनपुर में बनेगा। कहाँ पर? सहारनपुर में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ लेते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं। देखिए अगला प्रश्न है, ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। देखिए आपका यूपी आर ओ आर ओ जब ये एग्जाम हुआ है उसमें ये प्रश्न पूछा गया है। तमिल जो आपका काशी तमिल संगमम के दूसरे चरण में शामिल होने वाले सात समूहों में से छात्रों के समूहों को किस विशेष नाम से संबोधित किया गया है? जो सात समूह शामिल किए गए थे छात्रों के, उसको किस विशेष नाम से जो है संबोधित किया गया, यह आपसे पूछा गया है। तो उस नाम को हम गंगा कहते हैं। गंगा नाम से जो है उस समूह को सम्मानित किया गया है, छात्रों के समूह को बुलाया गया है। अब कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट है इस प्रश्न से संबंधित, आइए उन महत्वपूर्ण प्रश्नों को, महत्वपूर्ण पॉइंट्स को देख लेते हैं जो आपके लिए एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। तो छात्रों के समूह को गंगा नाम दिया गया है, शिक्षकों का जो समूह है उसे यमुना नाम दिया है, गया है, और पेशेवरों का जो समूह है, जो प्रोफेशनल्स लोग आए थे वहाँ पर, उसे गोदावरी नाम दिया गया है।
आध्यात्मिक लोगों के समूह को सरस्वती नाम दिया गया है। किसानों और कारीगरों का जो समूह था उसे नर्मदा नाम दिया गया है। लेखकों का जो समूह है उसे सिंधु नाम दिया गया है। व्यापारियों और व्यवसायियों का जो समूह है उसे कावेरी नाम दिया गया है। और इन सात समूहों का नाम भारत की सात पवित्र नदियों के नाम पर रखा गया है। कुल मिलाकर के सात समूहों की यहाँ पर बात की गई है और सभी सात समूहों का नाम भारत की जो प्रसिद्ध सात नदियां हैं उन नदियों के नाम पर इन सातों समूहों का नाम रखा गया है। अब आपसे छात्रों के समूह के बारे में पूछा है तो छात्रों के समूह का नाम गंगा यहाँ पर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ लेते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, खबरों में रहा रामगढ़ ताल उत्तर प्रदेश के किस जनपद से संबंधित है? रामगढ़ ताल उत्तर प्रदेश में कहाँ पर है? तो ये आपका गोरखपुर में है। कहाँ पर? गोरखपुर में है आपका रामगढ़ ताल और अभी हाल ही में यह चर्चा में रहा था, इसलिए यह प्रश्न महत्वपूर्ण है। आगे बढ़ते हैं, देखिए काफ़ी सारे प्रश्न हैं इसलिए थोड़ा सा स्पीड को तेज रखेंगे, ठीक है। ड्रोन ड्रोन प्रचलन सुरक्षा नीति 2023 को किस राज्य ने अभी हाल ही में मंजूरी दी है? तो उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा ड्रोन प्रचलन नीति 2023 को मंजूरी दी गई है। चलिए, जो महत्वपूर्ण प्रश्न होंगे उनके बारे में आपको डिटेल में जानकारी देंगे और जो आपके लिए थोड़ा सा कॉमन प्रश्न होंगे उनको थोड़ा तेजी से आगे बढ़ते हुए चलेंगे। उत्तर प्रदेश के किस जिले में एक ब्रिटिश कंपनी के द्वारा रक्षा क्षेत्र में पिचहत्तर हजार करोड़ रुपए का निवेश किया जाएगा? तो ये आपकी कौन सी कंपनी हो जाएगी, कहाँ पर किया जाएगा? तो ये आपका अयोध्या में किया जाएगा। अयोध्या में पिचहत्तर हजार करोड़ रुपए का यहाँ पर जो है निवेश किया जाएगा। अब अयोध्या में कई सारे कारणों से चर्चा में रहा, आपका मतलब आपको पता ही है, राम मंदिर आपका अयोध्या में बना है, ठीक है। बाकी मोदी जी को वहाँ पर हार मिली है, इसकी वजह से भी आपका अयोध्या चर्चा में है, ठीक है। चलिए देखिए, तो ब्रिटेन की बड़ी कंपनी है, कौन सी कंपनी है देख लीजिए, कंपनी का नाम जरूर याद रखिएगा, ट्राफलगर स्क्वायर कैपिटल नाम से कंपनी है जो उत्तर प्रदेश में डिफेंस विनिर्माण की इकाई लगाएगी। और ये डिफेंस विनिर्माण की इकाई कहाँ पर लगाई जाएगी? ये आपकी अयोध्या में लगाई जाएगी। कुल पिचहत्तर हजार करोड़ रुपए का निवेश इस कंपनी ने अयोध्या में किया है, ठीक है भाई। चलिए आगे बढ़ लेते हैं, अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के किस टाइगर रिजर्व को ट्रांसफॉर्मेटिव सस्टेनेबल टूरिज्म पोटेंशियल के लिए कैलाश सांखला पुरस्कार मिला है? तो कौन सा टाइगर रिजर्व है? ये आपका पीलीभीत टाइगर रिजर्व है, जिसे अभी हाल ही में कैलाश सांखला पुरस्कार दिया गया है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के किस जिले का नाम, किस जिले के नमो घाट जल, थल और नभ से जुड़ने वाला देश का पहला घाट बन गया है? ये नमो घाट कहाँ पर स्थित है? जो आपका तीनों सेनाओं यानी कि जल से, थल से और नभ से तीनों जगह से जुड़ने वाला देश का पहला घाट बन गया है। ये कहाँ पर स्थित है? तो यह आपका वाराणसी में स्थित है, ठीक है, वाराणसी में यह आपका स्थित है। वाराणसी में पंडित मदन मोहन मालवीय के द्वारा किस विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी? ये प्रश्न का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा, जिससे अगली वाली वीडियो में आपका नाम लिया जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ लेते हैं भाई।
अगला प्रश्न देखिए, उत्तर प्रदेश के किस प्रौद्योगिकी संस्थान के द्वारा नारकोंडम द्वीप के पास तेल और गैस की खोज की गई है? कौन सा प्रौद्योगिकी संस्थान है? तो ये आपका आईआईटी कानपुर है। आईआईटी कानपुर के द्वारा तेल और गैस की खोज की गई है नारकोंडम द्वीप के पास में। अब नारकोंडम द्वीप कहाँ पर है? तो नारकोंडम द्वीप भारत का पूर्वतम द्वीप है। सबसे पूर्वी जो द्वीप है वो कौन सा है? वो आपका नारकोंडम द्वीप है। आगे बढ़िए, अगला प्रश्न देखिए, उत्तर प्रदेश के किस जिले में प्रदेश के पहले भेड़ बकरी पालन प्रशिक्षण केंद्र का लोकार्पण किया गया है? ये आपका प्रदेश का पहला भेड़ बकरी पालन का लोकार्पण किया गया है। कहाँ पर किया गया है? तो ये आपका इटावा में किया गया है। इटावा में इसका जो है लोकार्पण किया गया है भेड़ बकरी पालन प्रशिक्षण केंद्र का। अब कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट देख लीजिए, ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है आपके एग्जाम की दृष्टि से। देश का पहला दूरसंचार उत्कृष्टता केंद्र किस राज्य में बनाया जाएगा? तो ये आपका उत्तर प्रदेश में, अभी आप देख कर ही आए। काशी तमिल संगमम कहाँ पर है? तो यह आपका गंगा में हो जाएगा। अभी जो प्रश्न हमने कराया उसका एक क्विक रिवीजन हम कर ले रहे हैं। रामगढ़ ताल कहाँ पर है? गोरखपुर में है। ड्रोन प्रचलन नीति कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में शुरू की गई है, ठीक है। और ब्रिटिश कंपनी ने पिचहत्तर हज़ार करोड़ रुपए का निवेश कहाँ पर किया है? अयोध्या में किया है। कौन से टाइगर रिजर्व को ट्रांसफॉर्मेटिव सस्टेनेबल टूरिज्म का वो मिला है, पोटेंशियल कैलाश सांखला पुरस्कार मिला है? तो ये आपका पीलीभीत टाइगर रिजर्व हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद में आपका उत्तर प्रदेश के किस जिले में भेड़ बकरी पालन का जो है प्रशिक्षण केंद्र का लोकार्पण किया गया? तो ये आपका इटावा हो जाएगा। एक क्विक रीजन आपका यहाँ पर हो गया जो अभी तक आपने पढ़ा था। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है, उत्तर प्रदेश पुलिस की 25वीं वार्षिक घुड़सवारी प्रतियोगिता में कौन सा मंडल चैंपियन बना है? तो मुरादाबाद इसमें चैंपियन बना है। नॉर्मल सा प्रश्न है। आगे बढ़ते हैं। अगला है, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के द्वारा उत्तर प्रदेश के किस विश्वविद्यालय को प्रथम श्रेणी का दर्जा दिया गया है? तो सही आंसर आपका हो जाएगा लखनऊ विश्वविद्यालय को प्रथम श्रेणी का दर्जा दिया गया है। और यह दर्जा पाने वाला यह देश का, प्रदेश का पहला विश्वविद्यालय बन गया है। कौन सा? लखनऊ विश्वविद्यालय। आगे बढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ का नाम रखने का प्रस्ताव, मतलब अलीगढ़ का नाम बदल करके क्या रखा गया है? तो अलीगढ़ का नाम अब बदल करके हरिगढ़ कर दिया गया है। ये भी आपके लिए महत्वपूर्ण है, जो भी नाम चेंज किए गए हैं ये सब आपके लिए महत्वपूर्ण है एग्जाम की दृष्टि से। प्रयागराज हल्दिया जलमार्ग को किस नाम से जाना जाता है? ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये आपका अभी हाल ही में आर ओ आर ओ के एग्जाम में पूछा गया था, यूपी जीके का प्रश्न है। तो इसे हम राष्ट्रीय जलमार्ग नंबर एक के नाम से जानते हैं, प्रयागराज हल्दिया जलमार्ग को। आगे बढ़ते हैं। देखिए, किस राज्य में प्रदेश की विरासत को बढ़ावा देने के लिए संस्कृति उत्सव 2023 का आयोजन किया गया? तो उत्तर प्रदेश में संस्कृति महोत्सव 2023 का आयोजन किया गया था। आगे बढ़ते हैं। सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती पर उत्तर प्रदेश के किस शहर में रन फॉर यूनिटी का आयोजन किया गया? तो ये आपका लखनऊ में रन फॉर यूनिटी का आयोजन किया गया है, जो आपके उत्तर प्रदेश की राजधानी भी है। आगे बढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश के किस शहर में जंगल सफारी को फिर से शुरू किया गया है? तो जंगल सफारी को कानपुर में दोबारा शुरू किया गया है। इसके बाद हम यूपी जीके की कर, आपकी एक वीडियो लेकर के आएंगे। साथ ही साथ में जो आपके एग्जाम में अभी प्रश्न आए हैं उससे रिलेटेड और कौन से प्रश्न बन सकते हैं उसकी भी वीडियो हम आपके लिए लेकर के आने वाले हैं। आगे बढ़िए।
आगे देखिए, उत्तर प्रदेश के किस जिले में सबसे अधिक सोलर रेडिएशन पाया जाता है? तो ये आपका झांसी में सबसे अधिक सोलर रेडिएशन पाया जाता है। छब्बीसवें राष्ट्रीय युवा उत्सव 2023 में उत्तर प्रदेश के किस जिले की लोकगीत टीम को राष्ट्रीय स्तर पर प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो महोबा की लोकगीत टीम को राष्ट्रीय स्तर पर प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। एक क्विक रिवीजन हम कर ले रहे हैं करंट अफेयर का, उसके बाद में आपका जनवरी से लेकर के जुलाई तक का करंट अफेयर आपके एग्जाम में आ सकता है, जून तक का भी आ सकता है। तो जनवरी से जून तक के करंट अफेयर को हम जल्दी जल्दी कवर कर लेंगे। उत्तर प्रदेश कहाँ पर पहला एडवांस पीडियाट्रिक्स सेंटर बनाएगी? तो ये आपका लखनऊ में बनवाने बनाने वाली है एडवांस पीडियाट्रिक्स सेंटर। अगला देखिए, आईआईटी लखनऊ और किस विश्वविद्यालय ने कथक पर शोध के लिए समझौता किया है? तो भातखंडे संस्कृत विश्वविद्यालय जो है और उत्तर प्रदेश के आईआईटी लखनऊ, इन दोनों लोगों ने मिलकर के कथक पर शोध के लिए एक समझौता किया है। अगला देखिए, केंद्रीय आईटी मंत्री अश्विनी वैष्णव ने यूपी के किस शहर में डिक्सन टेक्नोलॉजी की नई फैक्ट्री का उद्घाटन किया है? तो इन्होंने नोएडा में डिक्सन कंपनी की नई फैक्ट्री का जो है शुभारंभ किया है। अगला देखिए, किस राज्य सरकार ने 25 नवंबर को नो नॉन वेज दिवस घोषित किया है? तो ये भी आपका उत्तर प्रदेश ही हो जाएगा। उत्तर प्रदेश सरकार ने 25 नवंबर को नॉन नो नॉन वेज दिवस जो है घोषित किया है। अगला देखिए, सिटी इन्फिनिटी स्पेस और जैक्सन लिमिटेड उत्तर प्रदेश कहाँ डेटा सेंटर विकसित करेंगे? दोनों मिलकर के कहाँ पर डेटा सेंटर विकसित करने वाले हैं? तो ये आपका नोएडा में डेटा सेंटर विकसित करने वाले हैं। किस राज्य की आनंद डेयरी पशुधन सुधार के लिए ब्राजीलियाई कंपनियों से समझौता किया है? किस राज्य की आनंद डेयरी ने पशुधन सुधार के लिए ब्राजीलियाई कंपनी से समझौता किया है? तो ये भी आपका उत्तर प्रदेश की आनंद डेयरी ने यह समझौता किया है। किसकी जयंती पर उत्तर प्रदेश सरकार ने 77 प्रगतिशील किसानों को सम्मानित करने का फैसला किया है? तो चौधरी चरण सिंह, जो आपके किसान नेता भी कहे जाते हैं, इनकी जयंती पर 77 प्रगतिशील किसानों को सम्मानित करने का फैसला किया है। अगला देखिए, भक्तों के घरों से दिए जलाने में मदद करने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने किस ऐप को लॉन्च किया है? तो होली अयोध्या ऐप लॉन्च किया गया है। भक्तों को घरों से दिए दियों को जो है जला सकते हैं। अगला देखिए, उत्पादन निगम एनटीपीसी उत्तर प्रदेश में कहाँ 1600 मेगावाट की अनपरा ई संयंत्र कहाँ पर स्थापित करने जा रही है? अनपरा ई संयंत्र, ये आपका सोनभद्र में आयोजित करने जा रही है अनपरा ई संयंत्र। ये ऐसे इकोनॉमिक्स के जो प्रश्न हैं करंट अफेयर के, वो बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। किसने उत्तर प्रदेश में 10 दिवसीय उत्तराखंड महोत्सव का आयोजन का उद्घाटन किया है? तो ये पुष्कर सिंह धामी ने 10 दिवसीय उत्तराखंड महोत्सव का शुभारंभ किया है। अगला देखिए, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा दक्षिण पश्चिम एशियाई के सबसे बड़े पेय संयंत्र का उद्घाटन किया है? तो अमेठी में सबसे बड़े पेय संयंत्र का उद्घाटन मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने किया है। सीखने नवाचार को बढ़ावा देने के लिए किसने आईआईएम इंदौर के साथ में समझौता किया है? तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम तकनीकी विश्वविद्यालय ने आईआईएम इंदौर के साथ में समझौता किया है। अगला देखिए, अयोध्या समेत 7 नए हवाई अड्डों की सुरक्षा कौन सुनिश्चित करेगा? तो उत्तर प्रदेश विशेष सुरक्षा बल यूपीएसएसएफ। अब यूपीएसएसएफ का भी आपके एग्जाम में प्रश्न आया भी था, ठीक है ना, कि यूपीएसएसएफ की स्थापना कब की गई थी, ये आपके अभी जो आपका यूपी पुलिस का एग्जाम हुआ है उसमें यह प्रश्न बना था, ठीक है। तो यूपीएसएसएफ की जिम्मेदारी होगी अयोध्या समेत 7 नए हवाई अड्डों की सुरक्षा के लिए।
अगला देखिए, योगी सरकार ने सीएम ग्रिड योजना को लागू करने के लिए किसकी स्थापना की है? तो ये आपका URIDA उरीडा की स्थापना की गई। इसका फुल फॉर्म अभी पूछा गया था आपके यूपी पुलिस के ही एग्जाम में। तो देखिए, मुख्यमंत्री ग्रिड का फुल फॉर्म आपसे पूछा जा सकता है, तो ग्रीन रोड इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, ये आपका ग्रिड का फुल फॉर्म हो जाएगा। URIDA का क्या हो जाएगा? तो urban road infrastructure development agency, ये आपका फुल फॉर्म हो जाएगा URIDA। अब ये आपका एग्जाम में पूछा गया था अभी यूपी पुलिस वाले एग्जाम में, जो इससे पहले हुआ था, जो पेपर लीक हो गया था। अगला देखिए, उत्तर प्रदेश में कहाँ देश की सबसे बड़ी कन्या पूजा का आयोजन किया गया है? तो ये आपके गोंडा में इसका आयोजन किया गया, देश की सबसे बड़ी कन्या पूजा का। उत्तर प्रदेश के गोंडा जिले में देश का सबसे बड़ा कन्या भोज कार्यक्रम आयोजित किया गया। जिला प्रशासन की ओर से आयोजित इस कार्यक्रम में ग्यारह हज़ार आठ सौ अठासी कन्याओं को एक साथ जो है इनका पूजन किया गया था। कहाँ पर? गोंडा, उत्तर प्रदेश में। सीएम योगी उत्तर प्रदेश में कहाँ पहला मिशन शक्ति कैफे खोलेंगे? तो ये गोंडा में पहला मिशन शक्ति कैफे खोलने वाले हैं। देखिए, यह उत्तर प्रदेश का पहला मिशन शक्ति कैफे है। इस कैफे को मिशन शक्ति के चौथे चरण के तहत खोला जा रहा है। इस कैफे का उद्घाटन मुख्यमंत्री, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री जी के द्वारा किया गया है। स्वयं सहायता समूह के सदस्यों के द्वारा संचालित कैफे का लक्ष्य न केवल इन महिलाओं को सशक्त बनाना है, बल्कि छात्रों को पौष्टिक भोजन भी प्रदान करना है। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, निपुण असेसमेंट टेस्ट में उत्तर प्रदेश के कितने छात्रों को ए प्लस प्लस रैंक मिला है? तो कुल मिलाकर के आपके इकतीस लाख छात्रों को ए प्लस प्लस रैंक दिया गया है। अगला प्रश्न देखिए, उत्तर प्रदेश में कहां पर पशु चिकित्सा विज्ञान महाविद्यालय का निर्माण शुरू होगा? तो ये आपका गोरखपुर में पशु चिकित्सा विज्ञान महाविद्यालय का शुभारंभ किया जाएगा। प्रधानमंत्री मोदी ने कहां भारत की पहली क्षेत्रीय रेल रैपिडेक्स का उद्घाटन किया है? तो इन्होंने उत्तर प्रदेश में इसका उद्घाटन किया और उत्तर प्रदेश के साहिबाबाद में इसका उद्घाटन किया गया है, पहली क्षेत्रीय रेल रैपिडेक्स का उद्घाटन। अगला देखिए, उत्तर प्रदेश के वाराणसी में काशी तमिल संगमम 2023 का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया, किसने इसका उद्घाटन किया? तो माननीय नरेंद्र मोदी जी के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया और यह इसका दूसरा संस्करण है, ये भी आपको याद रखना है। अगला देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दुनिया के सबसे बड़े मेडिटेशन सेंटर स्वर्वेद महामंदिर का उद्घाटन कहां पर किया है? तो वाराणसी में स्वर्वेद महामंदिर का उद्घाटन किया गया है, ये भी आपको याद रखना है। उत्तर प्रदेश के किस शहर में एविएशन मैन्युफैक्चरिंग हब बनाया जाएगा? तो ये आपका नोएडा में एविएशन मैन्युफैक्चरिंग हब बनाया जाएगा। यूपी एवियन जो आपका यूपी एविएशन इंडस्ट्री का हब बनेगा, ठीक है। जेवर में बन रहे नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट, आपको ये भी याद रखना कि नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ पर है, तो ये आपका जेवर में बन रहा है। इसके पास 1000 एकड़ भूमि इसी महायोजना के तहत लेन देन की तैयारी में है। मतलब नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट के लिए 1000 एकड़ भूमि का जो है आदान प्रदान किया जा रहा है, जो कि आपका जेवर एयरपोर्ट के नाम से फेमस है, नोएडा का एयरपोर्ट। किस राज्य की कोरबा ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में ए के दो सौ तीन असॉल्ट राइफल का निर्माण शुरू हुआ है? तो ये आपका उत्तर प्रदेश में शुरू हुआ है ए के दो सौ तीन असॉल्ट राइफल का, ठीक है। देखिए, उत्तर प्रदेश के अमेठी जिले में स्थित कोरबा ऑर्डिनेंस फैक्ट्री में भारत और रूस की संयुक्त प्रयास से बनी असॉल्ट राइफल क्लासिकोव ए के 203 का उत्पादन शुरू हो चुका है। इसकी डिलीवरी जल्द ही इंडियन आर्मी को दी जाएगी। ए के सैंतालीस की तरह ए के दो सौ तीन राइफल अब भारत सरकार खुद अपने आप बना रही है रूस की मदद से। विश्व का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय मंदिर सम्मेलन और एक्सपो का आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो ये आपका काशी में किया गया है। काशी तमिल संगमम आपको पता ही है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है बेसिक एनिमल हस्बेंड्री रिपोर्ट 2023 के अनुसार भारत का सबसे बड़ा दुग्ध उत्पादन करने वाला राज्य कौन है? तो ये आपका सीधी सी बात है, उत्तर प्रदेश आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। वीडियो को लाइक नहीं किया तो मेरे भाई वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने सभी दोस्तों के पास में। ये आपकी free of cost class start हो चुकी है फिर से यूपी Police Re Exam के लिए, यूपी कांस्टेबल री एग्जाम के लिए। जैसे पिछली बार हमने सारे प्रश्नों को फंसाया था, इस बार भी हम यूपी जी के, यूपी करंट अफेयर और इंडियन जी के, इंडियन करंट अफेयर सभी प्रश्नों को इस बार भी हम उसी तरह से अपने जो है वीडियो से फंसाने वाले हैं। वर्ष 2023 में अंतर्देशीय मत्स्य पालन में सर्वश्रेष्ठ राज्य का प्रथम पुरस्कार किस राज्य को मिला है? तो ये भी आपके उत्तर प्रदेश को मिला है। अगला प्रश्न, दुनिया का पहला जल विद्यालय कहाँ पर खुलेगा? तो ये बुंदेलखंड में खुलेगा। बुंदेलखंड जो है वो हमीरपुर जिले में स्थित है। उत्तर प्रदेश के हमीरपुर जिले में बुंदेलखंड स्थित है। पहला जल विश्वविद्यालय यहाँ पर खोला जा रहा है। हाल ही में बैजनाथ अग्रवाल हो, मतलब निधन हो गया बैजनाथ अग्रवाल का, वे कौन थे? तो ये आपके गीता प्रेस गोरखपुर के ट्रस्टी थे, जिनका भी हाल ही में निधन हो गया, बैजनाथ अग्रवाल। अगला प्रश्न, कौन सा भारतीय विश्वविद्यालय अपना खुद का क्यूबेंट सैटेलाइट लॉन्च करेगा? तो ये आपका एएमयू जो है, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी जो है, इसके द्वारा अपना खुद का क्यूबसेंट सैटेलाइट लॉन्च किया जाएगा। अगला प्रश्न, भगवान गौतम बुद्ध की इक्यावन फीट ऊंची प्रतिमा कहां पर स्थापित की जाएगी? तो कौशाम्बी उत्तर प्रदेश में भगवान गौतम बुद्ध की इक्यावन फीट ऊंची प्रतिमा का जो स्थापना किया जाएगा। किस राज्य ने गंगा डॉल्फिन को राष्ट्र राज्य जलीय जीव घोषित किया है? तो ये भी आपके उत्तर प्रदेश ने गंगा डॉल्फिन को राज्य जलीय जीव घोषित किया है। अगला प्रश्न, तेरहवें भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर अवार्ड 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? तो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी को सम्मानित किया गया है। यह उन्हें यह पुरस्कार जो है उन्हें उत्तर प्रदेश को भयमुक्त बनाने के लिए दिया गया। इसके अलावा बॉलीवुड अभिनेता प्रेम चोपड़ा, पार्श्व गायक राजपाल यादव को यह अवार्ड प्रदान किया गया। तीन लोगों को यह अवार्ड प्रदान किया गया है, आपको याद रखना है। अगला देखिए, उत्तर प्रदेश का पहला सौर शहर कौन सा बनेगा? कौन सा पहला सोलर सिटी बनने जा रही है? तो ये आपका अयोध्या जो है उत्तर प्रदेश की पहली सोलर सिटी बनने जा रही है। एनटीपीसी को जो है इसके तहत काम सौंपा गया है। बीसवां राष्ट्रीय पुस्तक मेला 2023 कहाँ पर आयोजित किया जाएगा? तो ये आपका लखनऊ में आयोजित किया गया बीसवां पुस्तक मेला 2023। किस राज्य के अमरोहा ढोलक, महोबा गौरा पत्थर, हस्तशिल्प मैनपुरी तारकासी को जीआई टैग दिया गया है? अमरोहा की ढोलक को, महोबा गौरा पत्थर को और मैनपुरी तारकसी को जीआई टैग दिया गया है। किस राज्य के हैं? ये आपके उत्तर प्रदेश के हैं। कुछ और जीआई टैग देख लीजिए। अमरोहा का ढोलक है, महोबा का गौरा पत्थर है, मैनपुरी का तारकसी है, संबल का हॉर्नक्रॉफ्ट है, बागपत का होम फर्निशिंग है, बाराबंकी का हैंडलूम प्रोडक्ट है और कालपी का हैंडमेड पेपर है। ये आपको याद रखना है।
बांग्लादेश में आयोजित बंगबंधु मैराथन में अनिल कुमार सिंह उपविजेता रहे, इनका संबंध उत्तर प्रदेश के किस जिले से है? तो ये प्रयागराज के रहने वाले हैं अनिल कुमार सिंह, ये जो है उपविजेता रहे हैं बंगबंधु मैराथन बांग्लादेश में। अगला प्रश्न, उत्तर प्रदेश के किस फसल को जीआई टैग प्रदान किया गया अभी हाल में? तो लाल ज्वार जो होता है इसको अभी हाल ही में जीआई टैग प्रदान किया गया है। नौवां इंडिया फूड एक्सपो 2023 कहाँ पर आयोजित किया गया? तो ये आपका लखनऊ में आयोजित किया गया, नौवां इंडिया फूड एक्सपो 2023। पिछले एक साल की करंट अफेयर आपकी आएगी, अभी जनवरी से लेकर के जून तक की करंट अफेयर आएगी और उधर आपका 2023 की पूरी करंट अफेयर आएगी। तो आपको लगभग डेढ़ साल की करंट अफेयर कवर करना है उत्तर प्रदेश की, जो कि हम आपको कुछ मैराथन ले आकर के कवर करवा देंगे, ठीक है, आपको परेशान नहीं होना इसके लिए। अगला देखिए, भारत भारत ड्रोन शक्ति 2023 का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो गाजियाबाद में भारत ड्रोन शक्ति 2023 का आयोजन किया गया। अगला है, कचरा मुक्त शहरों के स्टार रेटिंग प्रोटोकॉल के तहत किस शहर को फाइव स्टार शहर के रूप में प्रमाणित किया गया है? तो उत्तर प्रदेश के नोएडा शहर को फाइव स्टार रेटिंग के रूप में प्रमाणित किया गया है। उत्तर प्रदेश का पहला सौर शहर जो है वो कौन सा बन जाएगा? तो अयोध्या जो है उत्तर प्रदेश का पहला सोलर सिटी बन जाएगा, ठीक है, बन गया है अब तो सोलर सिटी, ठीक है। अगला देखिए, बीसवां राष्ट्रीय पुस्तक मेला 2023 कहाँ पर आयोजित किया गया? तो ये आपका लखनऊ में आयोजित किया गया, ठीक है। उत्तर प्रदेश की राज्य मछली स्टार फिश का नाम क्या है? जो उत्तर प्रदेश की राज्य मछली है इसका नाम क्या है? तो ये आपकी चितला जो है ये उत्तर प्रदेश की राज्य मछली है, इसका चितला इसका नाम है। और अगर एमपी की बात करते हैं तो जो टोरा टोरा जो है वो एमपी की राज्य मछली है, ठीक है। तो ये आपके लगभग तिरसठ चौंसठ प्रश्न हमने आपके करा दिए हैं। इसके बाद में एक और वीडियो लेकर के आएंगे, उसके बाद में जनवरी से लेकर के जून तक की करंट अफेयर हम आपको एक साथ में कवर करा देंगे। तो करंट अफेयर यूपी जीके के लिए आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। साथ ही साथ में आपके एग्जाम में जो इस बार कुछ रीजनिंग के कुछ ऐसे प्रश्न आए थे जिनमें बहुत टाइम लग रहा था, तो उनको हम ट्रिक के थ्रू सॉल्व कराएंगे। दो दो तीन तीन प्रश्न करके हम आपको सॉल्व करा देंगे, आपको वो ट्रिक समझ में आ जाएगी, तो आप आराम से बाकी आगे आने वाले प्रश्नों को सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। चलिए, वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। साथ ही साथ में इस वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने सभी दोस्तों के पास में। नीचे Telegram चैनल के लिंक दी गई है, Telegram चैनल को ज्वाइन कर लेना, ठीक है। वहाँ पर हम आपको PDF वगैरह प्रोवाइड कराते रहेंगे। आप सर्च भी कर सकते हैं, Success Junction के नाम से Telegram पर आपको चैनल मिल जाएगा, वो चैनल आपको ज्वाइन कर लेना है। चलिए, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।